Hi friend, G fitness YouTube entertainment channel में आपका स्वागत है। आज इस video में हम कवर करेंगे Royal Enfield Classic 350 next generation के On Road Price को, जो कि मैंने अपने नियरेस्ट शोरूम से पता किया है और उनके द्वारा जो प्राइस लिस्ट मुझे मिली है उसके बेस पर ये video होने वाला है। साथ ही साथ जितने भी कलर और जितने भी इसके वेरिएंट हैं उनको भी इस video में हम कवर करेंगे। अगर आपको इस video में दी गई इन्फॉर्मेशन सही लगे तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप बाइक से रिलेटेड video देखना पसंद करते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि जो भी मैं video अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिलते रहें। दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन चाहिए हो इस बाइक से रिलेटेड तो आप चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, video स्टार्ट करते हैं।
Subscribe to my channel and click on the bell icon to get notifications about new videos.
दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर रॉयल एनफील्ड का एनवलप रखा हुआ है। जब भी आप शोरूम से किसी भी तरीके के डॉक्यूमेंट्स बनवाते हैं तो वह इसी एनवलप में रखकर आपको देते हैं। आप पीछे भी देख सकते हैं, यहाँ पर रॉयल एनफील्ड डॉट कॉम लिखा हुआ है। दोस्तों, इसे ओपन करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जितने भी हम प्राइस बताएंगे वह आपके लोकेशन के अकॉर्डिंग चेंज हो सकते हैं, क्योंकि लोकेशन के अकॉर्डिंग आरटीओ और इंश्योरेंस के प्राइस चेंज हो जाते हैं और जिसके कारण आपको On Road Price में अंतर देखने को मिलता है। यहाँ पर जो भी मैं On Road Price आपको बताऊंगा वह भोपाल मध्य प्रदेश का प्राइस होने वाला है और ये प्राइस 2 सितंबर 2021 को लिया गया है। तो अगर आपकी सिटी में प्राइस चेंज हो जाए तो आप कमेंट में ये मत लिखिएगा कि इसका प्राइस ज़्यादा है या कम है, मगर मैं आपको एक एवरेज वैल्यू बता दूंगा, उस प्राइस रेंज में ही आपको ये बाइक मिलने वाली है। फ्रेंड्स, अब इसे हम ओपन करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने जो 5 वेरिएंट है वह सभी उनका प्राइस डिफरेंट है और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर प्राइस भी आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। हम वन बाय वन सभी को कवर करेंगे तो हो सकता है थोड़ा सा टाइम लगे, क्योंकि यहाँ पर 11 डिफरेंट कलर हैं और उनके 5 वेरिएंट हैं और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको प्राइस चेंज देखने को मिलेंगे और हो सकता है आपको जो कलर चाहिए हो उसके अकॉर्डिंग आप प्राइस यहाँ पर चेक कर पाएंगे। यहाँ पर इसको बताने से पहले मैं अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर रॉयल एनफील्ड लिखा हुआ है, प्राइस लिस्ट है, मेरा नाम है गौरव अवस्थी, यहाँ पर मोबाइल नंबर लिखा हुआ था जिसे मैंने मिटा दिया है। दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इसके बेसिक मॉडल से, जिसका नाम है रेडिच। आप यहाँ पर स्क्रीन पर मैं, अ, इमेज लगा दूंगा, इस पर जितने भी कलर अवेलेबल होंगे, खासकर क्योंकि यहाँ पर 11 कलर हैं और उसमें डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में कलर डिवाइडेड हैं, तो मैं कंफ्यूज हो सकता हूँ और गलत कलर का नाम ले सकता हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि स्क्रीन पर ही कलर लगा देते हैं ताकि आपको और ईजी हो जाए समझना कि कौन सा कलर ऑप्शन आपको और किस तरीके की बाइक आपको मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, ये है रेड एच जो कि सिंगल चैनल एबीएस के साथ आपको मिलेगा और यहाँ पर आपको पीछे ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा। इसका एक Showroom Price है एक लाख चौरासी हज़ार तीन सौ चौहत्तर रुपये। यहाँ पर रोड टैक्स आपको सोलह हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये देना पड़ेगा। इंश्योरेंस की कॉस्ट आठ हज़ार चार सौ छप्पन रुपये आएगी, जिसके कारण On Road Price इसका दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये हो जाएगा। अगर आप एसेसरीज़ और एक्सटेंडेड वारंटी लेते हैं, जिसकी कॉस्ट अप्रॉक्स आठ हज़ार सात सौ रुपये आती है, उसको लगाने के बाद इसका On Road Price दो लाख सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये हो जाएगा। यानी आपको इसका बेसिक वेरिएंट दो लाख सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये में मिलेगा। अब बात करें दोस्तों इससे अपर मॉडल की, जिसका नाम है हेल्सियन। इस पर भी दोस्तों आपको कुछ कलर मिलते हैं, मैं स्क्रीन पर उन्हें भी लगा देता हूँ। इसका एक Showroom Price एक लाख तिरानवे हज़ार एक सौ तेईस रुपये है, वही रोड टैक्स सत्रह हज़ार तिरालीस रुपये है और इंश्योरेंस की कॉस्ट आठ हज़ार पाँच सौ चौंतीस रुपये है। On Road Price इसका दोस्तों दो लाख अठारह हज़ार सात सौ रुपये है। वही अगर आप एक्सटेंडेड वारंटी और जो एसेसरीज़ लेते हैं तो इसका On Road Price दो लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ रुपये हो जाता है। मेरा सजेशन यही है कि अगर आपका बजट टाइट हो और अगर आप थोड़ा सा पैसा और खर्च कर सकते हैं तो आप हेल्सियन के साथ जाइएगा। यहाँ पर आपको डुअल डिस्क ब्रेक के साथ डुअल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि अगर आप देखेंगे अंतर यहाँ पर दस हज़ार रुपये का ही डिफरेंस देखने को मिलता है। मैंने कई बार देखा है कस्टमर सिंगल चैनल एबीएस को ले लेते हैं दस हज़ार बचाने के लिए, फिर बाद में उनको पछतावा होता है कि क्यों हमने डुअल चैनल एबीएस नहीं लिया। तो ये सबसे अच्छा बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों आपके लिए हेल्सियन, अगर आपका बजट टाइट है और अगर आप कलर से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं तो आप हेल्सियन के साथ भी जा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो अपर मॉडल आता है उसका नाम है सिंगल्स। इस पर भी कुछ कलर आते हैं, आप स्क्रीन पर उन्हें देख सकते हैं। इसका एक Showroom Price है दो लाख चार हज़ार तीन सौ सड़सठ रुपये। रोड टैक्स यहाँ पर आपको सत्रह हज़ार तीन सौ पचास रुपये आता है। इंश्योरेंस की कॉस्ट आठ हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये है, यानी इसका On Road Price दो लाख तीस हज़ार तीन सौ सात रुपये है। अगर आप फिर एक्सटेंडेड वारंटी और अदर जो इसकी एसेसरीज हैं वह लेते हैं तो इसका On Road Price दो लाख उनचालीस हज़ार सात रुपये हो जाता है। हो सकता है फ्रेंड्स आप जिस भी शोरूम से इस बाइक को लें वहाँ पर आपको एसेसरीज़ के जो प्राइस है उसमें भी चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि इसी से शोरूम की कमाई भी होती है। तो वह अगर आप कुछ एडिशनल कस्टमाइजेशन भी कराते हैं तो उसके कारण भी आपको प्राइस में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि रॉयल एनफील्ड ने कस्टमाइजेशन को भी ऑप्शन दिया हुआ है इन बाइक्सों में। तो आपको हो सकता है वह एडिशनल कॉस्ट ऐड करके प्राइस बताएं, तो हो सकता है आप यहाँ पर जो प्राइस देख रहे हैं वह चेंज हो जाए। नेक्स्ट इसके बाद जो अपर मॉडल आता है वह है डार्क ब्लैक और गन ग्रे। यहाँ पर आप देख सकते हैं नाम लिखा हुआ है। इसका एक Showroom Price दोस्तों दो लाख ग्यारह हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये है। इसमें आपको रोड टैक्स सत्रह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये देने पड़ते हैं। इंश्योरेंस की कॉस्ट आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये आती है, जिसके कारण इसका On Road Price दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ पैंसठ रुपये हो जाता है।
अगर आप फिर अगेन यहाँ पर एसेसरीज़ और एक्सटेंडेड वारंटी लेते हैं तो यहाँ पर इसका On Road Price दो लाख छियालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपये हो जाता है। फ्रेंड्स, video को कम्प्लीटली वॉच करिएगा ताकि आप जान पाएँ यहाँ पर आप कहाँ कहाँ प्राइस को कम करवा सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, जो आपको टॉप मॉडल आता है उसका नाम है क्रोम। यहाँ पर भी आप इसके कलर देख सकते हैं, मैं स्क्रीन पर इनको भी कलर लगा दूंगा। एक Showroom Price दोस्तों इसका है दो लाख पंद्रह हज़ार एक सौ अठारह रुपये। इसके लिए आपको रोड टैक्स सत्रह हज़ार सात सौ नौ रुपये देना पड़ता है। इंश्योरेंस की कॉस्ट आठ हज़ार आठ सौ दस रुपये आती है, जिसके कारण इसका On Road Price दो लाख इकतालीस हज़ार छः सौ सैंतीस रुपये हो जाता है। अगर आप एक्सटेंडेड वारंटी और एसेसरीज़ लगवाते हैं तो इसका On Road Price दो लाख पचास हज़ार तीन सौ सैंतीस रुपये हो जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं अगेन आपको बताना चाहता हूँ, मैंने यहाँ पर जितने भी प्राइस आपको बताए हैं वह आपकी सिटी के अकॉर्डिंग चेंज हो सकते हैं, क्योंकि रोड टैक्स और इंश्योरेंस के price city by city change हो सकते हैं। अगर आप एक्स Showroom Price को देखेंगे तो जो चेन्नई में है वह भोपाल में भी सेम है। अगर आप रॉयल एनफील्ड के ऑफिशियल साइट पर जाकर चेक करेंगे तो आपको एक्स Showroom Price सेम देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अब अगर हम बात करें किस तरीके से आप शोरूम में अपनी बाइक का प्राइस कम करवा सकते हैं, तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर जो उनतीस सौ रुपये है वह है लेग गार्ड का। अगर आप फोर्सफुली मना करेंगे कि हमको नहीं चाहिए, हम बाहर से लगवा लेंगे, अगर जो वेंडर कंपनियां हैं वह लोकल मार्केट में सेम लेग गार्ड बेचती हैं तो वहाँ हज़ार बारह सौ रुपये में आपको ये लेग गार्ड मिल जाता है। यहाँ पर आपको उन्नीस सौ रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ जाते हैं, जो कि उनतीस सौ रुपये है, और अगर आप बाहर से लगवाएंगे तो हज़ार रुपये के समथिंग वह मिल जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, अगर आप एक्सटेंडेड वारंटी नहीं लेना चाहते हैं तो आप शोरूम को मना कर सकते हैं। दोस्तों, ये एक्सटेंडेड वारंटी होती है वह कस्टमर के ऊपर डिपेंड होती है। अधिकतर शोरूम पर मैंने जो अभी मेरे फ्रेंड ने जो बाइक ली है उसने एक्सटेंडेड वारंटी नहीं ली है, तो आप फोर्सफुली मना कर सकते हैं कि हमें नहीं लेना है। अगर आप ईएमआई पर लेंगे तो आपको ये सब चीज़ें लेना पड़ सकता है, क्योंकि शोरूम वाले नहीं मानते, क्योंकि उनके जो स्टोर की कमाई होती है वह इसी से होती है। आप देख लीजिएगा आपके यहाँ जो शोरूम अवेलेबल है वह मानते हैं कि नहीं, बट मेरा सजेशन यही है कि आप थोड़ा फोर्सफुली मना करेंगे या आप एकदम से बुकिंग नहीं करेंगे तो वह मान जाते हैं। मैंने यही देखा है हमेशा रॉयल एनफील्ड के साथ। तो यहाँ पर जो आपकी प्राइस की सेविंग है वह आप कर सकते हैं, जिसके कारण आपको यहाँ पर आठ हज़ार सात सौ रुपये में कम से कम छः हज़ार रुपये के समथिंग अंतर देखने को मिल सकता है। मैं यहाँ पर शोरूम की डिटेल नहीं बता सकता क्योंकि उन्होंने मुझसे मना करके रखा था। अगर आप दो महीने तीन महीने बाद इस video को वॉच करेंगे तो हो सकता है रॉयल एनफील्ड इनके प्राइस को चेंज कर दे, जिसके कारण कई जो मेरे सिटी में कई ऐसे लोग हैं जो मुझे जानते हैं वह जाकर शोरूम पर इसी प्राइस को क्लेम करेंगे। तो शोरूम जो है उन्होंने मुझसे मना करके रखा है कि डायरेक्ट आप हमारा जो नाम है उसे ना बताएं, और ताकि आप यहाँ पर जो आप देखेंगे पूरा रॉयल एनफील्ड की तरफ से यहाँ पर शोरूम है। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन भी लिखी हुई है इनके शोरूम की, तो वह चीज़ भी आप पढ़ लीजिएगा आप अपने नियरेस्ट शोरूम पर जाकर। तो बताइएगा दोस्तों video में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी है। अगर सही लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए।
ताकि जो भी मैं video अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के हेलमेट पहनिए, सेफ्टी के साथ बाइक चलाइए। जय हिंद।